एक गांव में गुप्ता परिवार रहता था। उस परिवार में चार सदस्य थे, बंसीधर, उसकी पत्नी शीला और उसके दो बच्चे।
शीला, अभी कुछ दिन पहले तो सरसों का तेल लेकर आया था, मगर तुम कहती हो तेल खत्म हो गया। आखिर इतनी तेल कैसे खत्म हो गया?
अच्छा जी, हर रोज शाम के वक्त चाय के साथ पकोड़े कौन खाता था?
अगर ऐसी बात है तो नहीं बनानी थी पकोड़े, क्या जरूरत है ज्यादा सामान खर्च करने की।
मैंने कुछ भी ज्यादा इस्तेमाल नहीं किया है, मुझे आपकी बात नहीं सुननी।
अच्छा चलो, अब अगली बार से ध्यान रखना।
बंसीधर देखता है कुछ नए कपड़े आए हैं घर में।
ये नए कपड़े कौन लेकर आया?
जी, मैंने ही कुछ दिन पहले इसे खरीदा था।
अरे शीला, तुम तो बिल्कुल समझती नहीं हो। समझा समझा कर थक गया हूं कि ज्यादा खर्चा मत करो, मगर तुम्हें समझ ही नहीं आता।
इसमें मेरे कपड़े नहीं, ये सभी बच्चे के कपड़े हैं और इसे लेना बहुत जरूरी था। बंसीधर और उसकी पत्नी में अक्सर नोक-झोंक हुआ करती थी और उसका वजह ये था कि बंसीधर एक साधारण नौकरी किया करता था, जिससे बहुत मुश्किल से गुजारा चल रहा था।
इधर कुछ महीनों से बहुत मुसीबतें चल रही हैं जिंदगी में, आखिर कैसे इन सब से निकलूं?
बंसीधर ये सोच रहा था, तभी उसकी पत्नी कहती है, आपको पता है बुलावा आया है शहर से,
क्यों, किस चीज का बुलावा आया है?
हमें शादी में जाना है, उन्होंने कार्ड भी भिजवाया है।
अच्छा, तो क्या वहां जाना जरूरी है?
जी बिल्कुल, हमें तो जाना ही पड़ेगा।
हे भगवान, फिर से इतना खर्चा, आखिर कैसे इतना खर्चा उठा पाऊंगा? पैसे तो बिल्कुल भी नहीं बचे हैं।
सुनिए, शहर जाना है तो हम सभी गाड़ी से ही जाएंगे। आप गाड़ी बुक कर लीजिए, मैं बस से नहीं जाने वाली। बस में दोनों बच्चों को लेकर जाना बहुत मुश्किल होता है।
अरे नहीं शीला, ऐसी कोई बात नहीं है, हम बस से जाएंगे तो अच्छा होगा, गाड़ी की बुकिंग की जरूरत नहीं है।
नहीं नहीं, हम तो गाड़ी से ही जाएंगे। बंसीधर थोड़े पैसे इधर उधर से मांगकर गाड़ी बुक करने आता है।
भाई साहब, गाड़ी बुक करवाना है। तुम्हें देखकर तो ऐसा नहीं लगता कि तुम गाड़ी बुक करवाने आए हो। बताओ क्यों आए हो? जी, मैं सच में गाड़ी बुक करने आया हूँ। <laughs> क्या सच में?
गाड़ी वाला बंसीधर का बहुत मजाक उड़ाता है, क्योंकि बंसीधर फटे पुराने कपड़े पहने हुए था। गाड़ी बुक करवाने के बाद बंसीधर का पूरा परिवार शहर जाने के लिए निकल पड़ता है। तभी रास्ते में गाड़ी खराब हो जाती है।
तुम सभी बहुत मनहूस हो। तुम लोग मेरे गाड़ी में बैठे और मेरी गाड़ी खराब हो गई। तुम सभी निकलो मेरी गाड़ी से, मैं तुम लोगों को नहीं लेकर जाऊंगा। चलो जाओ। ये आप क्या कह रहे हैं? मैंने आपको पैसे दिए हैं। अरे निकलो यहाँ से और ले जाओ अपने पैसे, मुझे नहीं चाहिए तुम जैसे लोगों के पैसे। चलो शीला, हम पैदल ही चलते हैं।
सभी पैदल ही आने लगते हैं। थोड़ी देर चलने के बाद बीच रास्ते में उन्हें ट्रॉली बैग दिखता है। तभी बंसीधर का बड़ा बेटा उस ट्रॉली बैग को देखकर उसे उठाने के लिए दौड़ता है। जैसे ही बंसीधर का बेटा ट्रॉली बैग के हैंडल को पकड़ता है, ट्रॉली बैग उसे भगाकर वापस उसके पिताजी के पास लाकर खड़ा कर देता है। ये देखकर सभी हैरान रह जाते हैं। जैसे ही बंसीधर उस ट्रॉली बैग को पकड़ता है, ट्रॉली बैग हवा में उड़ने लगता है और सभी आगे बढ़ने लगते हैं। बंसीधर और शीला बहुत खुश हो जाते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि वो ट्रॉली बैग जादुई ट्रॉली बैग है। सभी ट्रॉली बैग के सहारे आगे बढ़ने लगते हैं। तभी बीच रास्ते में बंसीधर को कुछ याद आता है।
अरे, छोटू के दूध का बोतल तो उसी गाड़ी में ही रह गया।
ट्रॉली बैग वापस पीछे जाता है और उसे गाड़ी के पास लेकर आता है। वहाँ गाड़ी खराब पड़ा हुआ था। ड्राइवर उड़ता हुआ ट्रॉली बैग देख हैरान रह जाता है। बंसीधर ट्रॉली बैग को अपने पास रख लेता है और उसके बारे में किसी को नहीं बताता है। वो उस ट्रॉली बैग का इस्तेमाल करने लगता है। वो जो भी ट्रॉली बैग से मांगता, वो ट्रॉली बैग उसे दे दिया करता था। एक दिन कुछ पुलिस के साथ एक आदमी बंसीधर के पास आता है।
इन लोगों ने ही मेरी ट्रॉली बैग चुराया है। मैंने चोरी नहीं की है, ये मुझे रास्ते में पड़ा हुआ मिला था।
जिस आदमी ने पुलिस कंप्लेन की थी वो एक जादूगर था। वो तुरंत अपनी ट्रॉली बैग बंसीधर की हाथों से छीन लेता है। वो जादूगर उस ट्रॉली बैग से जादू करके लोगों को दिखाता था कि कैसे ट्रॉली बैग हवा में उड़ता है। ट्रॉली बैग खो जाने की वजह से कई दिनों से वो जादू नहीं दिखा पा रहा था। बंसीधर से ट्रॉली बैग छीनकर जादूगर अपने पास लाता है और एक शो में वो जादू का इस्तेमाल करके दिखाता है, मगर ट्रॉली बैग पर कोई जादू काम नहीं आता है।
ये क्या हो गया? ये ट्रॉली बैग जादू क्यों नहीं दिखा रहा है? इसकी जादुई शक्तियाँ कहाँ चली गई?
जादूगर ट्रॉली बैग पर वापस से जादू करता है। ट्रॉली बैग पर इस बार भी जादू नहीं होता है। ट्रॉली बैग जादूगर से दूर चला जाता है और जादूगर से कहता है,
तुम हमेशा मेरा इस्तेमाल किया है, कभी मेरी इज्जत नहीं की। मैं तुम्हारे साथ नहीं रहूंगा।
ऐसी बात नहीं है, मैंने तुम्हारे साथ ऐसा कुछ भी नहीं किया है।
झूठ क्यों बोलते हो? तुमने कभी मुझे सम्मान नहीं दिया है।
इसी तरह दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है और गुस्सा होकर जादूगर जादुई ट्रॉली बैग को फेंक देता है। बंसीधर ट्रॉली बैग के इंतजार में बाहर खड़ा था। जैसे ही जादूगर ट्रॉली बैग फेंकता है, बंसीधर उसे उठा लेता है।
ऐसा लगता है जादूगर ने सारा जादू खत्म कर दिया है।
बंसीधर ट्रॉली बैग को अपने घर पर रख देता है। तभी ट्रॉली बैग कहता है,
बंशीधर, ऐसी बात नहीं है कि जादूगर ने मेरी सारी शक्तियां खत्म कर दी है। अभी भी मेरे अंदर शक्तियां बची हैं और अभी भी मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। इसीलिए जब कभी तुम्हें मेरी मदद की जरूरत हो, तुम्हारी मदद मैं जरूर करूँगा। जो भी चाहिए हो तुम मुझसे मांग लेना।
वाह, ये तो बहुत खुशी की बात है। अगर मुझे किसी भी चीज की बहुत जरूरत हुई तो मैं तुम्हें जरूर बताऊंगा।